इस दुनिया में भाई हर वो चीज है जिसके बारे में जिक्र हो रहा है आपने कभी देखा है ये मेरे को बड़ा युनीक सा लगता है हर गुरू के एक पोशाक होती है और वो पोशाक भी कुछ ना कुछ कह रही होती है राम की पुझा पहले भी हो रही है मंदिर अब भी बन गुलती है मेरे मन की व्याकुलता कैसे रियक्ट कर रही है एक एक अरत को समझने में एक आदमी क्या गल्ती करता है मै की गल्ती होती है जो मुझे समझ में आता है बा येर अपने जो एक्टर की definition समझी थी थी ना वो ये था कि एक्टर दूसरों के डायलोक्स उठाता है और उसको एक्ट करके दिखाता है लेकिन अपने कभी यह नहीं सोचा कि अगर एक्टर खुदी अपनी बाते बताने लगे जो उसके मन के अंदर है तो क्या सैलाव आएगा तो ऐसा ही सैलाव हमारे बावा कास्ट में आया जब एक एक्टर यहाँ पर आये और उन्होंने अपनी दिल की बाते कही और वो इतनी ज़्यादा प्रभावी थी जिसका इतना ज़्यादा प्रभाव फैला कि यार दूर दूर तक महुचे हो बाते और में को कई जगह से कॉमेंट आये लोगोंने रिक्वेस्ट करी किया थोड़ी और बाते तो बदा चले थोड़ी और गहराई में तो जाओ उनके साथ थोड़ी और चीज़े तो उनसे पूछो तो इसी लिए पबलिक डिमांड में भारी पबलिक डिमांड में हम उन एक्टर भाई साब को अपने पॉड़कास में लेके फिर से आ गए हैं दोस्त तो एक बार आपको पता है हो कौन है बट फिर भी दिल में एक्टम एक्टम ताली हो जाके स्वागत करते हैं मैं अपने दिल से स्वागत करता हूँ हमारे बहुत प्यारे मित्र और बहुत अजीज गेस्ट आधित्या भाई का आधिवाई कैसे हूँ एक्टम बढ़िया बढ़िया इंट्रों से इसे पसंदा हूँ ठिक्टम बढ़िया काफी बार बैठ गए अब तो मतला से टाइम हो चुका है काफी काफी बार हो गया मुझे पॉड़कास सबसे प्यारी बात क्या लगती है ना अधिवाई कि आज जितनी बार बैठते हो ना दोस्ती उतनी गहरी हो जाती पहली बार जब बैठे जब हम उठे हमें पता था कि अब अपनी दोस्ती हो चुकी है क्योंकि आप एक दूसरे के बारे में जान जाते ह गैर नहीं रहते हैं अपने जाते हैं जो बाते हम लोग नॉर्मली किसी को नहीं बताते हैं वो सब बाते एक दम खुल के हो जाती है जादू इसके अंदर एक चीज यह भी है भाई कि आजकल लोग ना अपनी दिल की ख्वाईशे बताना नहीं चाहते बस फ्रस्टेट उके ने कोने में बैठे हुए लोग बात नहीं करना चाहते हैं कम्मिनिकेट नहीं करना चाहते हैं लोगों को लगता है यार मैं बताऊंगा तो पता नहीं कैसा लगूँगा जब आप किसी के साथ बैठते हो ना तो आपका दिल हलका होता, आपका मन हलका होता अपना दिल खोल के बात करना ये दिखता आसाने बहुत मुश्किल कहा में आ दिती है आप यहाँ पर आये हो आपने ये किया है आज आप ये कर रहे हो तो मैं दिल से कहना चाहूँँगा कि मैं बहुत एप्रेशेट करता हूँ इस चीज़ को आप यह कहते है वहिं से भ इसे अपनी बात रखता है और ऑन अपने आक्ट रहता है तो मंस कोई भी हो बात पहुचने जरूरी है कुछ है था हट हो जिसकी अपने बोलाता है to मैं कहना चाहँगा कि सबसे पहले जिसे आप र्याना रहत है तो उसको बथा हुआ ये इन्टोड करवाई जिस जो कभी हर्याना नहीं आया उसको बताए किया सा है हरेाना क्या है कि हर यान एक तो नाम से डिस्क्राइब हो जाता है क्हरत य ενक ख्रीक्रिषन क्यूट हरी आनान बोल तो दोनों चीजे है और हरियाना वो स्टेट है जहां दिमाग से नहीं दिल से जीते हैं लोग वहां सोचते नहीं है लोग बस जीना है ख्वाइशे पूरी करनी है तौर में रहना है डरना नहीं है साला किसी से तो आपने वह देख लिया होगा वह रुद्वा वह फॉर्चुनर थार स्कोर्पियों वह सारी चीज़े वह क्योंकि वह जीनी है लाइव जादा नहीं सोचते आप हर्यानवी आजमी को किसी वर्ल्ड की किसी कंट्री में ले जाके बठा दो आपको पता चल जाएगा हर्याना मैं हमेशे चीज बोलता हूं कि हर स्टेट का खाना अलग होता है कल्चर अलग होता है और जिस यह मैंने देखा है काफी बार कि जिस जगह जिस तरीके का खाना होता है आपके वोकल आपकी परसनालिटी आपका ओरा उसी तरीके से बन जाता है हर्याना मिना हमेशा से खाना पंजाब में बहुता है जैसे लोग सुबह चाहे लेते हैं थोड़े से स्नेक्स लेते नहीं है सीधे पराथे चलते हैं साथ आठ पराथे घीवी डाला मगगा बरके मगगा मतलब मगग बरके वो पूरा चाहे वाए तो वह खाना है ब्रेकफास्ट ही ऐसा होता है फिर काम इत अधियासे ना एडुकेशन पर थोड़ा सा कम होता था पहले पहले यह बोला जाता कि यार थोड़ा सा पड़वर्ड लो ठीक है गोर्मेंट जोब ले लो आर्मी में चले जाओ पुलिस में चले जाओ या खेल पर थोड़ा बहु ध्यान दो और आज के टाइम में आप विक अधियारन का खाना बड़ा फेमस है अरियान का कल्चर बड़ा फेमस है अर अपने आप में फेमस है तो बिल्कुल एक दामश नहीं का ज़ papas पहुत ज़ादा fact है कि हरियान भी ना मूँ पे होते हैं उनको कुछ गुमा फिरा के चीज़े नहीं आती है और थड़ा ना vocal, texture और language ऐसी है ना कि हम सिधा सपाट जब बोलते हैं न तो वह ऐसा लगता हूँ टोट मार रहा है फॉर एक्जाम्पल किसी ने पूचा कैसा लगरा बढ़ीया लगला obtain वह ऐसा लग रहा है यार सही नी लग रहा है लगरा ठीक है नौर्मल सी बात खतम कर दी हादम सुनना चाहता ओर नहीं है हमारे पास जैसे किसी ने एड़रेस पूछ लिया रहे हो आगे चला जा फिर तो एक बात मिर को याद आती है कि जैसे हरियाना को बंदा था आ रिक्षा वगरा चला रहा था तो खिसी आदमी ने आके शेहर को कोई आया होगा बंदा बीचार तो सब्लिख से भाई सी अब जगा बेच के किसी को छोड़ना नहीं ठीक है और बच्छपन से हमारे बाप एक चीज बोलता है पेटा पिट के घर मत आना बस पिट के ही आना तो वह ही है भाई अपने आइश में जी ओ डरना किसी से है नहीं खाओ प्यों आइश करो छोटी से जिन्दगी यह यह जो कल्चर से मैं आता है मैंने अपनी जिन्दगी जातर उत्राखंड में बिताई है और अब मैं हर्याना में रहता हूं तो मेरे लिए बहुत अलग है अपने यहां सबसे पहले होता है कि यार देखो पंगा होने मत हो ठीक है कुछ भी हो जाए पंगा मत होने दो जैसे एकदम ऐसा जमीन आस्मान का सब्सक्राइब है यहां हर्यान भी क्या होता है ना देखो बाहरे वाले लोगों का ऐसा लगता है कि यार ना पता नहीं कैसे रहते हैं इतना दिखाते क्यों दिखाते नहीं वो लार्जनल लाइफ जीने के में आदत है हम गाड़ी लेते तो सीधा स्कॉर प्यों हम छोटी काड़िया भी ले लेते कहने को तलब है कि हमें ना टौर में रहना एक एक राजा की तरह जिंदगी पसंद होते अकेला हर्यान वी आदमी ने चलता हुआ दिखे ना शेर की तरह चलता है कि हम बच्पन से सिखा हमारे माबब आज भी आज हम 30-40 साल के होने जा रहे हम आज हमारे माबब बोलते है यार टौर में राकरो क्या टेंशन लेने किसे खाओ भी वैस करो तो हमें वो टेंशन नी हम चाहते हैं चले ना ताम दिखने जीए बस कपड़े पैनो खुले पैनो खाओ खुला पैनो सब कुछ तौर में करो सब चीज़े तो जैसे यार यह तो है पहले की चीज़े थी अब जाकर इतनी खेती बाड़ी नहीं होती है इतना यूथ नहीं जाता खेती बाड़ी में लेकिन खान पान वैसा ही है जैसे आफने बोला कि सुबर प्रोठी परोठी पिल देरा है उसके बाद भी फिटनेस कैसे मिन्टेन रहती है यह जीन्स का फ उसका फर्क होता है, तो वो एक environment जो होता है वो आपको ready कर देता है, आप कुछ मत करो, मैं आज आपको guarantee देता हूँ, आप हरियाना कि किसी अखाडे के अंदर जाओ, एक महिना विता के आजाओ, फर्क पता चल जाएगा, आपको कुछ नहीं करना बैस वहां जाके बैठना है, वहां के जो हवा, जो औरा, जो vibe, जो energy होती है वही आपको उस महोल में इतना ढाल देगी कि आप वो चीज करे बगैर रुक नहीं पाओगे, आप भी सोचोगे एक बर चलो यार मैं wrestling करके देखता हूँ, करोगे न, यही चीज होती है, और कोई भी चीज में एक simple सा, अगर आप शिद्दत से पानी भी पीते हो नो शरीर में लगता है, लेकिन बिना किसी टेंशन के, हमारे यहाँ बच्पन से ही ने, चीज में दुबार रिपीट करो, खाओ पी और आश करो, तो यह जब वर आता है एक दम सा लगता है, चाला यार क्या टेंशन है, होता है न, लेक आप अपना तो कुछ राज बता है, दो चार चीजें जो कि नॉर्मल एक इनसान पिक कर सके, कि ऐसे फिट विट कैसे रहना है, वादर स्मार्ट स्मूट कैसे हो सकता है, यार, फिट का तो ऐसा देखो, मैं जब अभी तो खेर भगवान के दया से, मैं दस साल होगे मुझे मैं रह रहा हूं मैं एक्टिंग के लिए, और अभी मैं थोड़ा बहुत फीट देख रहा हूं, पहले मैं, मैं 109 किलो का था, 109 किलो का मेरे लाइफ में सिर्फ गेम कर रहा है, मेरी लाइफ में सिर्फ एम यही था कि जाओ जिम जाओ जाना है, जिस दिन बाइसेप्स मेरी बेज़ती की गई है, कि पहला एक रहा करवा के देखते हैं, तो मैं ऐसी गया और वापिस आया मेरे को बड़े गंदे लग रहे हूं, ऐसा लग रहा है गुंडा चलके आ रहा है, वो पूरा चोड़ा मूह गुब भारे जैसा, अगर आप फोटो दिखा पाओ तो लग पूरा लग रहा हूं, और मैंने कुछ सोचा है लाइफ में, क्योंकि एक कीडा था बच्छमन से एक्टिंग का, तो मैंने सुचा अगर यही जरिया है, कि फिट होके चीज मिलेगी, तो चलो फिट होते हैं, हर्यानी भी के अंदर एक चीज ये भी होते हैं, जिद पे रिष्टदारी निबाते हैं, दिल से निबाते हल किसी सुई जितनी भी खही दिकत, परिशानी या भेदबाव आता है, फिर उसको छोड़ देते हैं, हर्यान भी वो होता है, कंदे बे आत रखेगा, लेकिन अगर धोखा हुआ तो गर्दन जादा दूर नहीं है, इंच का फर्क होता है, हम साथ लेके चलना जानते हैं, तो साथ लेके गिराना भी जानते हैं, है न, बस वही है, काफी चीज़े हर्ट हुए उस टाइम पर कि चलो ठीक है, यार थोड़ा वजन वजन कम करें, तो अल्मूस तीन महीने में मैंने 40-50 क्या सपस वजन कम करिया था, फिर थोड़ा फिट हुए, बॉम्बे चलेगे, चीज़े चलनली शिरू होगी, बस ही है, बाकी यह आप लोगो ठोड़ा लग रहा होगा, फिट हर्याना में, अगर आप फिट बंदा लेया हो, जो आज कल कहते हैं, यार फिजिक बड़ी अची है, लीन है, मस्कुलर शाहिद ब बता फिटनेस का है, क्योंकि वहाँ चाहिए, खाता पिता होना चाहिए, आदमी बच्चा किसी को देखे है, गोलू-मोलू तगड़े, यही है, और एक कान टूटा होना वड़ी प्राउड की निशानी होती है, न हरियाना में, वो गेम्स के अंदर होता है, रैसलिंग के अ रगड मारके मसाज की जाते है, और एक जटके में तोड़े दिया जाता है, जिससे ओ कान सूच जाता है, और वो पकने के बाद उसके जो हड़ीया होती है, वो इस तरीके की शेप में होता है, जाए घुटना लगे, कुछ लगे, कान फटने का और तूटने का डरनी होता है यह होता है, तो वो प्रोसेस होता है, तो कुछ के खुद हो जाते हैं, कुछ के किया जाता है, इसलिए आप किसी भी रैसलर को देख लेना, कान हमेशा मोटे और सूजे हुए टाइप दिखते हैं, वो होता है, अच्छा, वह यह नहीं पता था मुझे, ब्रैंड यू किसी चीज़ के कोई टेंशन नहीं होती है, अपना देश, अपना कल्चर, अपना स्टेट, सबने निया घंडा देकाSon किसी दूसरे दूसरे ऐमें जाते हों तो अपने स्टेट ही यह वही चीजशे खान पान का से होता है यह देसी चीज़ को जाती वहां पैकिंग काना बड़ रहा है सब कुछ रहा है पो चाकल फाल के सेशनल क δεν HOLT debris them अब मैं यहां अगर ढंग से दो गिलास दूद पीलो लूज मोशल लग जाए भाई यह हकीकत है वो आदत इतनी होगी नब अभी जैसे अभी कुछ दिन पहले की बात है कि मदर कुछ रोटिया वगर बनाए तो फादर जो खाते है आटा आटे के अंदर जो चना गेहूं और कुछ आइटम चोटे मोटे ओर होते हैं जो उन सब को पीस के एक मोटा आटा बनता है थोड़ा सा उसकी रोटिया बनाए जाते है वो रोटी होती है इतनी मोटी यह की खलो तो पेट बर जाए अब वो हमसे अजमी नहीं हो रही है तीन दिन दक पेट में पड़ी हूई है वो डाइजस्ट नहीं हो रही क्योंकि पावर नहीं बची नहीं बची वो बहर रहा है कि वो पानी चेंज हो गया वो महुल चेंज हो गया अब मैंने सिधा पैकिंग काटा मंगाओ अब अलाग रोटी या बन रहे है शेहर के लॉंडे हो गए हो पूरे के पूरे लुक सी बार एक और चीज़ भाई अगर किसी को बाल सर पर टिकाए रखने हो जिसकी अब भी उमीद हो मतलब ऐसे अब बाल बड़े हैं इसलिए बाल जिन्दा रखने के लिए इंसान को क्या करना चाहिए यार मैं सच बता रहा हूं मुझे मैं कोई प्रोड़क्ट यूज नहीं करता और मैं कोई केर नहीं करता हूं और मेरे फैमिली में ऐसा भी नहीं है अब बाल अच्छे हैं फैमिली में नहीं मेरे फादर के जादन ही है उड़े आगे से सफा चट हो गया हुने का बट यह है कि नैचरल ही है और मैं थोड़ा खाना अच्छा करने के कोशिश करता हूं हरी जबजे जादा खाता हूं और बाहर के चीजे कम खाता हूं सरसो का तेल बालों में लगाता हूं वो मैं नहीं छोड़ता हूं कभी भी और एक दो बार मसाज वगर होती रहती है और कुछ चीजे ना मैं अवोईड करनी चीए जैसे डारेक्ट गरम पानी सर्फ पर कभी ने डालना चीए यह बेसिक मैंने अपने गाउं में अपने दादा से जिखिए तो गरम पानी जब जड़े कमज़ोर होती है तो नॉर्मल पानी से दोना चीए फिल्टर पानी से बाल नहीं दोने चीए फिल्टर पानी ऐसा होता है जिसके अंदर कोई मिनरल ही नहीं होता है जीरो होता है वो आपके बालो को रफ कर देता है है ना आपने सुना होगो धही से बाल द Tibet होने चीए क्योंकि मॉस्चर चीए बालो को चिकना हट चीए उल्टा हो ये गया है कि लोग monster चाहते ही नहीं oil लगाना छोड़ दिया बालो में क्योंकि monster चाहिए ही नहीं वो spray मारके खड़े रखते हैं 24 गंटे बालो को वो spray बालो को इतना rough कर रहा है कि अगर आप पूरे दिन spray मारके रखो शाम को घर पे जाओ कंगा मारो कम से कम सो बाला आपके तूटके कंगे में आ जाएंगे तो natural process सबसे best है अब तो company है पता नहीं क्या क्या बोल रही है प्याज का रस लगा लो और ये लगा लो वो लगा कुछ लगाने की ज़रूत नहीं सरसो का तेल सबसे best है और भाई सरसो का तेल एक ऐसी चीज है आप खाने में रख लो बालों में लगाने के लिए रख लो चीज मसाज देख लो सरसो का तेल वो नैचुरल चीज है उससे आप कुछ कर सकते हैं जैसे गाउं में नहीं होता था एक सरसो के तेल के बोटल रखी होती तो उसी से पूरा परिवार चल रहा है कोई भी ना कि निकला वो ही रखट रहे है तो उसी से मसाज हो रही हो रहा था लेकिन वो इतना गाढ़ा होता है न मौश्चर उसके अंदर बहुत हैवी होता है अब वो आजकल के जो बच्चे हैं वो एंडल नहीं कर पा रहे हैं उनको पूरा दिखना है क्ली सफा चट बाल खड़े वो कराब हो सरसो की स्मेल नहीं चाहिए यह मेंट पॉइंट है मेंडल क्लास हो गही है रही है तो सब सब्से गेम होता है है अच्छा दिखना चाहता है अच्छा अंदर से होना नहीं ओना सब ना fils सिर्फ चल रहे हैं चलते पिनकाल में मैं देखता हूं कि आजकल बिलकूल ऐसे चलते हैं लोग टिर डिवी लेकिन हकिकत हरियानवी लेंगिज में अगर महलो ना कि अगर कोई डंक से एक मुक्का मार दे ना आदमी उठेगा ही नहीं पहले आदमी ऐसे होता था कि एक बात करे तो समझ में आ जाए हिंदुस्तानी आदमी जो होता था ना किसी कंट्री में चला जा अलग से पैचान में अब बच्चे जो वो स्लिम ट्रिम और पता ने क्या ग्रीन टी और ये टी मेरको तो भाई समझ आती नहीं है वह ऐसे लकडी से हो गया आंधी चलती है तो पकड़ने के पुश्चिश करता है हां यार वेकार की चीज़ है खाव पी ठीक रहो यार कुछ कासूर बोलीवड का यह जो लाइन के चकर में पूरा शरीर की वह एक आईडियल बॉड़ी टाइप सेट हो गया कि इतनी पतली होनी चाहिए तो उस वज़े से कितनी फास्टिंग करने लग गए लँच डिनर मिस कर रहे है वह सब वही लॉंड़ों के साथ हो गया पेट एक तम सबार अंदर चा क्योंकि ब्यूटी स्टेंडर्स इतने ऐसे सेट हो गए है न तो उसको एचीव करना बड़ा मश्किल हो जाता है सिक्स पैक एब्स रखने की बड़ी कीमत भी तो चुकानी बड़ती है न इंसान को लोग न मैनत नहीं करना चाहते है डारेक्ट जाना चाहते है अर चीज में अगर आप नैचुरल तरीके से जाओगे आपको कम से कम 6 महीनी लगेंगे निकालने के लिए वो भी दिन रात ताबड तोड़ एक्सराइज करनी पड़ेगे आपको वह फैट खतम करने के लिए लेकिन दो इंजेक्शन मारो तीन महीने में रेड़ी यह भी प्रोसेस है लो अच्छा दिखने के लिए इंसान कोई भी कीमत चुकाने को तयार हो सिर्फ अपने लिया आगे का सोची नहीं रहे को अभी रीसेंट लिए एक दो हमते पहली में एक वीडियो देख रहा था जिसमें मुझे एक नई सर्जरी के वारे में बाता चला कि लोग घुटना अच्छो के गुटनों में दिक्कत हूं क्योंकि बलड तो वही जा रहा है पहली तुम ही नहीं चल पाऊगे तुम पैरलाइस हो सकते हो लेकिन तुम कीमत चुकाने को तो तीन इंच लंबा होने के तो वही चीज होगे ना भई जो प्लास्टिक सर्जरी कराते नाक टेडी क पेर करा लो, पेरे को बेकार चीज है ना डगार तीन चीज वह जाती है कि एक तो किसी का अगर बहुत जादा मजाग बनाग जाहे बनी, किसी चीज खेले तो बूलिंग का सबसे बुरा अफर है कि आता कि आद में इस चीज मैं घटिया हूं इहा भाई कि आप जवाब देन नहीं जानते अगर मेरा हाथ ही नहीं ओता तो मैं क्या करूं सर्जुरी कराखे करूं मुझा नहीं नहीं है użyмल से फंडायलो नहीं है बस बात कृतम ऐसे डरके sûr अगर जीन है तो फिर कर ठील लिए नहीं फिर दुनिया में पता नहीं क्या-क्या हो रहा मतलब यह नहीं कि चो conditions है उसमें नहीं आप जैसे दिखते हो उसमें okay हो best है और यही भगवान ने दिया उसके साथ छेडखानी मत करो आपने देखा होगा सरजरी हर कोई करार है लेकिन हर किसी की सही भी नहीं होती है आपके शरीर में अगर एक बूंद कोई गलत चीज चली जाए आने वाली साथ पीडियो को जहलनी पड़ेगी यह है यह जो भोपाल गैस कांड हुआ था आपको यहाद हुआ अटम अटाइक जो होगे थे जापान के अंदर जो लोग थे उस वक्त उन्होंने वो चीज जहली थी ना तो जीन्स तुम्हारे पीडि दर पीडि जारहे तो उनमें भी कुछ नवाश की चांस रहते गया है इसी चीज पहर रियाना में एक चीज बोली जाते है कि जो बच्चपन में खाया है वो आपकी जवानी निकालेगा जो जवानी में खाया है वो आपका बुढ़ापा निकालेगा अब आप सोचो आपने क्या खाया है जवानी में और सबसे गंदा खाना हम जवानी में खाते हैं क्योंकि पेरेंट्स का वो होता है ना कि रोक टोग होती है बच्छमन में खाना लेकिन अब यह जो तेल वेल चाइनीज मोमो बर्गर पता नहीं क्या के चल कि अब बोल जाएंग गुटने दस साल में तक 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 के आवाज आने वागे अब भी नहीं बैठा जाता जाता जाद इस वाले टॉपिक से जैसे हम लोग हम पिछली बार के आदिवाई अब ने गुरुजी के बारे में बात की आपके आस्ता कैसे जागी किस तरह मानते हो तो अब जैसे गुरु जी एक गुरु है उसके साथ ओशो एक गुरु है प्रिवा नंची महाराज गुरु है और भी किसी धरम से हो, बस मुझे उनसे को सीखना है, पॉजिटिव चीज, वाइब, प्रेमनन्द महराजी जो हैं, आपने देखा हूगा, आज कल काफी दिखते हैं, हर जगा दिखते हैं, वो जिस तरीके से रह रहे हैं, जिस तरीके से बाते कर रहे हैं, और जिस पीडा में रहकर के बाते कर रहे हैं, आपको पता होगा, उनके कुछ सर्जरीज वगरा चलती रहती हैं, किड्नी फेल हैं, तो जिस महोल में रहके हैं, वो इतनी पोजिटिव वाइव दे रहे हैं, कि मेरा देखो ऐसा हाल है, लेकिन मैं फिर भी पूझा पाठ कर रहा हूं, तो तुम क्यों नहीं, मैं इस जरिये से, इस थोट के साथ है, जिन्दा हूं, तो तुम क्यों नहीं, प्रेमनन जी को देखके न मुझे हमेशा ही न वो प्यार वाली फीलिंग आते, कि वो प्यार करना स अचे स्किरेंड हूं ले रहा था इंके पास बहुत सारी रोल्सारी है ऐसा क्यूं तुन शॉन कि बहुत सारी कितनी है तो रह थ moंता हो सब्सक्राइब करना कदा है कि ओशो जी ने बोला कि कितनी है तो उन्हों बोला 17 बोला नहीं 19 है और यह बहुत जादा नहीं है तो हमारे लिए रोल्स रोई बड़ी है है ना counting बड़ी है लेकिन उस इंसान के लिए नहीं है और वो एक पॉइंट पो लगता है हाँ यार 19 को बड़ी जादा वो तो नहीं है लेकिन उनके लिए ठीक है हम जिस लेवल पे है ना हमारे लिए वो बड़ी चीज है ओशो जी का कहना सपस्ट था क्लियर कट था जो तुम्हे कर कि क्या था मैं नाम पता नहीं मुझे याद नहीं आ रहा है तो एक किताब थी उनकी उनका यह था कि आपको यह चीज पसंद है आप यह करो संतुष्ट हो जा और यह होता है अगर आपको छोटा से एक्जामपल देता हूं आपकी फेवरिट जो कार है ना फोर एक्जामपल सारे गुरू अच्छे हैं सब कोई ना कुछ सिखा रहे हैं हर गुरू का मैंने यह देखा है कि अच्छी चीजी है कि हर एक गुरू की ना पोशाक अलग होती है आपने कभी देखा है यह मेरे को बड़ा युनीक सा लगता है हर गुरू की एक पोशाक होती है और वो पोशा थी न वह ऐसा लगता था कि यह ऐसा ड्रस मैंने पहना वह कभी देखा नहीं है लेकिन पहन के खुश है कि खुशी मेंटर करती है रहन सहन मेंटर करता है आप किस तरीके से चल रहे हो आप क्या पहन रहे हो आपका संतुष्ट होना जरूरी है हर गुरू की एक पावर अलग हो पहन के बैठ जाओ गुरू का मतलब यह भी है कि वह कुछ भी पहने कुछ भी कहे वह यहां से जो निकलता है वह स्पस्ट होना चाहिए वह क्लियर होना चाहिए जिंदकी बदलने चाहिए मैं ओश्यू जी को बहुत सुनता हूँ ठीक अब धेदे पिरान महाराज जी को भी सुन रहा हूँ अभी गुरू जी को भी थुड़ा सुनना शिरू कि तो ओश्यू जी की एक बात जो मेरे को होता नहीं कि जैसे गुरू की एक खास बात ही होती है कि आपने आज सुन लिया एक साल बाद दो साल बाद कभी अचानक से चमकेगा कि यार क्या बास सुनी तो क्योंकि वो टाइम लिमिट होती नहीं होती तो मैं समझने में वक्त लगता है बहुत एक रहा तिंदौरी साब जो शायर थे बहुत बढ़िया तो वो कहते थे कि अगर मैंने एक शीर सुनाया तो मैं पसंद आ गया तो वो अच्छा है लेकिन मैंने एक शीर सुनाया तो मैं समझ ही नहीं आया तो वो यकीनन अच्छा है अब जैसे ओशो जी बहुत अपने प्रवचन में बोला करते थे किया साक्षी भाव रखो अब यो मैं कितनी बाहर सुन लिया मुझे समझ ही नही जब कभी-कभी मैं खुटो कुछ करते वे देखता हूं और अचानक से मुझे महसूस होता है कि यह काम में कर रहा हूं लेकिन अचानक से मैं उसको देख भी रहा हूं ऑब्जरवर डिस्ट्री से मैं पहर कर तो मैं लिए मुझे समझ में आता है कि यह जो शरीर है जहां पर मैं अभी हूँ यह रस्ते का पड़ाव है जैसे किसी ट्रिप से मैं आता हूं उसे कुछ-कुछ यादे लेके फिर हम लोग अपनी जिन्दगी में continue कर लेते हैं तो यहां से जब गजरूंगा मैं जब निकलूंगा यहां से जिन्दगी से तो अचानक से ऐसा हुआ क एक ट्रिप में आये थे भाई जमीन पर ठीक है यह यह देखा इन लोगों से मिले यह सब आओ चलो आके चले बढ़िया मसा आया लेस गो एड तो वो अब जैसे उन्होंने साक्षी भाव बोल दिया अब धीरे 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 मेरे अंदर अलग-अलग वह से होता है तो नई नई चीजे मुझे ऐसे समझ में आती रहती है इस तरीके से तो यह जैसे आप तो बहुत आस्था में बिलीव करते हैं आपको आदी भाई क्या लगता है कि इस दुनिया में पहली बार आये हो या पहले आ चुके हो आ चुका हूँ मुझे यह फील होता है और यह चीज हैं जो पुणर जनम में विलीव करते हैं कुछ लोग नहीं करते मैं करता हूं क्योंकि मैंने वह लोग देखे हैं मेरे ही गाओं में लोग देखे हैं अभी कुछ वार कुछ टाइम पहले के महीने साल भी यह एक बड़े बुज़ूर्ब इंसान थे मतलब वह एक होते ग्रे सबकुछ तयार हो चुकी थी, उनको लेटाया था सफीद कपडा ढ़का था और उनकी आखे कुल गई थी वो कहते हैं कि सबकुछ एड़ी DOCTORS ने चेक लिए dead बोल दिया था उनको और उनकी आखे कुल गई और ये होने के बाद जब उनकी आखे को लिए उसके बाद भी उकम साथ साल तक जिन्दा रहे और उन्होंने बता ही वो चीज़े कि मैंने ऐसा ऐसा देखा मुझे बोला गया कि तुम गलत आयो गलत वक्त पे आयो जूट भी हो सकता है सच भी हो सकता है उन्होंने ये तक बता दिया कि उस गाउं में एक ऐसा परिवार है उस परिवार के उन उन लोगों का नाम ये ये है जिससे वो कभी मिलाई नहीं है और इस इस जगा पर ये ये चीज़े रख्ये हुए फिर उस घर में एक इनसान था जिसके डैथ इस वज़े से हुई थी उस बच्चे को वहां ले जाये जाता है उनसे मिलाये जाता है वह एक को रेट एट उजड चीज़े सही बता देता है उसका क्या यह मैंने भी सुना इंफेक्ट मेरी बहुत करीबी दोस्त है उनकी माता जी के साथ यह हुआ था कि जब वो 14-15 साल की थी तो शायर 11 साल के आसफास के रहे होंगे 10-11 साल की थी तो पहली बार दिल ली आई तो जब वो दिल ली आई अपने माबाप के साथ तो वो बताने लगे कि यहां से यह है यहां से वो है यहां से हम इस तरफ जा सकते हैं उधर जा सकते हैं माबाप शॉक्ट कि यार इसको कैसे बता पहली बार दिली लेके आ रहा है और बच्चा माबाप को बता रहा है कि यहां से यह रस्ता जाता है यहां पर यह इलाका है यह मुझे याद है मैं इससे पहले यहां रह चुकी हूँ उनको यह याद था कि उनकी सास ने उन्हें कुवे में धक्का दे दिया था इस वज़े से उनकी मौत हुई थी और उसको कई साल हो चुके हैं तो इधर उनको रस्ता वस्ता याद आया उन्होंने लेके नहीं गया तो उनको चल गया फिर उसके बाद घर आये तो देर देरे जब चौद यह बात दब दब गई भूल बाल गए चौदा पंदा साल की उमर होगी कि उनको सपने आने लगे कि उनका पुराना पती उनको लेने आ रहा है और वो सपनों में चलने लग गई तो तब उन्होंने कुछ ऐसे मंत रंत करवाया किसी बंडी तांत्री को बुलाया और इस सब को रोका तो जब ऐसे आप किससे सुनत हो रहा है अभी आप बैठे बैठे ऐसे किस इनसान का जिक्र क्यों नहीं कर रहे जिसके 32 पैर हूं 40 हाथ हो एक लाक सारो क्योंकि ऐसी कोई इमेजिनेशन है यह नहीं नहीं सुना नहीं देखा लेकिन हम बात उन्हीं चीजों की कर रहे हैं धर्ती पे जिन्होंने किसने महस देखा इलियन्स की आज बात वती आपने टोंनी देखा मैनने तो नहीं देखा लेकिन लोगों ने महसूस किया है लोगों ने शायद देखे भी अज एरिया पने 50 एरिया 51 बोलता है शाय वह फूफ पर मिलता निए प हैर जोंनाता अमेरिका वगरा में कहरें है मैं बच्पन में इस चीज को लेके बच्पन में बड़े कोमिक अंदाज में जवाब देता कि सिंपल सा फंडा अगर शक्तिमान होगा तो किल्विश भी होगा अगर भगवान है तो भूत भी है इस दुनिया में हर वो चीज मौजूद है जिसका आप जिक्र कर रहे हो हर एक चीज है मन दिखाई नहीं देता लेकिन मन है आत्मा दिखाई नहीं देता लेकिन आत्मा है हवा दिखाई नहीं दे रहे लेकिन हवा तो है कुछ चीजा महसूस कर सकते हैं महसूस कर सकते हैं यह तो दुबारा आना चाहते हो इसके बाद हाँ शायद वो तो आखरी बार जब सहीयां पर लेटेंगे मन में खुआब क्या होगा वो उस पर डिपेंड करता है मेरा हमेशा एक मन में सवाल रहता है कि यह जब आखरी बार आखें बंद हो रही हूँ तो मैं क्या सोच रहा हूँ पता नहीं क्यों यह कई बर ऐसा लगता है और जब मैं जा रहूंगा न तो क्या आक्री सवाल होगा मेरे माइंड में और यही कहा जाता है इंदु धर्म में कि आक्री सवाल नहीं होना चाहिए आपके मन में क्योंकि वह सवाल आपको दूसरा जनम देतेगा कस्ट पैदा करता है वो फसा देता ही उनी में इसलिए कहते हैं कि कोई इच्छा नहीं रहनी चीए जब आप जाओ किसी का बुरा नहीं होना चीए किसी का कर्जा नहीं होना चीए सबकुछ पाकर सबकुछ छोड़ देने का नाम ही तो जिंदगी है कुछ नहीं है यार बेफिजूल के दोखाध़ी लोगों के लेन देन और जैलेसी और पता नहीं क्या क्या चीज़ए बेकार में फसेव एक वक्त आता है हर इंसान के लाइफ में एक वक्त आता है जब से रि बहरा होता है हमारे आगे है तो शायद हम यह बैठें जिनके नहीं आए वो मोजमस्ति में इस टाइम कभी और आएगा सब्सकों आता है और हर को हर इंसान बाप बनता है हर इंसान बाप चाचा मामा सारी चीजे बनते हैं लेकिन आपको कब कहा क्या बोलना है यह आपके और हो तो क्या संटुष्ठ हो जिन्दगी से महीं काफी चीजें हैं जो चाहता हूं हो जाएं संटुष्ठ इसलिए नहीं है क्योंकि अभी जिन्दगी जीना शुरू ही कि अभी समझ में आने शुरूए ते रिष्टे क्या होता है अभी तक तो बहाओ में थे अकल अब यह हैं तो चीजे सही कर लें कि वो चीज वा एक और चीज इसमें मतलब कि क्या चाहते हो कि लोग कैसे याद रखें को बड़ी आदमी था बस यह है याद करें तो क्या है मैं तो यार मेरा तो मानना ही है कि जब आप जाओ ना तो गाओं के सारे लोग इखटे होने चे और सब दुनिया ऐसी है कि जब तक आप जीते हो नों सब धक्का मारते हैं मरने के बाद उठा लेते हैं समझ ही नहीं आता पंड़ा में तो कुछ नहीं है जब जाए तो आप जिब दक आप जिन्दा ओ लोग धक्का मारते हैं और जैसे ही आप यह दुनिया चुड़के जाते हो कर देते हैं वहाँ क्या इंसान था क्या सांत इन्सां तो सब्सक्रांगे जिनके जिंदिघी भर आपके माबाप आपके यार दोस्त आपका समाज दुआई देता रहा कि चार लोग क्या कहेंगे वहीं बैठे हैं जो यह कह रहे हैंके चाय में अध्रक ज्यादा डाल देना किसी को कुछ फरक नहीं पड़ता अपने माबाब आपके जीए जिन्दगी में एक दिखाने जरुवत नहीं किसी के कमाने की जरुवत नहीं है आप आपकी बीवी आपका घर आपका परिवार यह मेंटर करता है इसके अलावा कोई मेंटर नहीं करता और यह जिस दिन आपको समझ में आ आप खुश रहना सीख लोगे और यह बहुत बाद में समझ में आता है क्या आधी जिन्दकी हम जब पैदा होते हैं तो हमें अकल नहीं होती है हम बैस जो देख रहे हैं तो समझने शुरू कुछ भी उठा बच्चा कुछ भी उठाके पी लेता है क्योंकि दिमाग नहीं होता तो सोचता नहीं है वो सबसे बहतर जिन्दकी वही होती है क्योंकि सोच नहीं रहा होता कुछ छेल लिया तो रो दिया कुछ दे दिया तो हस दिया यही जिन्दकी है और यह जिन्दकी सिर्फ 10 साल तक की होती है 9 से 10 साल की उसके बाद हम दिमाग लड़ाना शिरू करते हैं चीन लिया, गुस्सा हो जाओ, चीन लिया, मार दो, चीन लिया, कुछ उठा लो, और ये चलता है जब तक आप मर नहीं जाते हैं, और ये गुस्सा, ये बढ़ता चला जाता है, यहाँ पर, help me out here, यहाँ पर, एक बड़ा contradicting हो गया है, मेरे लिए, थोड़ा समझना है, एक हर तेरा है, क्या उसका है, उसने चीन लिया, तो जाने दे यार, अब तेरे तक कल तेरा था, आज किसी और का है, क्या ही हो गया उसमें, तो, क्या ये आपस में मन में ऐसे लड़ाई नहीं होती मन की कि यार, कब अपने मन के spiritual इंसान को सुने, आध्यात पर इंसान को सुने, अगर प्योर spiritual इंसान बन गए, सिर्फ और सिर्फ पूजा पाट में depend हो गए, तो आपका परिवार जुट जाएगा, आप सादू में convert हो जाओगे, क्योंकि आप 24 गंटे मंदर के आगे नहीं बैठ पाओगे, अगर आप परिवार इंसान हो तो, और अगर आप सिर्फ सोसा इंसान हो, बहुत है, इतना ही काफी है, उपर वाला तो चारो तरफ बैट है, उपर से भी देख रहा है, नीचे से भी देख रहा है, आपको मंदिर जाना भी ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप उठके क्या बोलते हैं, वो जरूरी है, बैलेंस बहुत जरूरी है, सादू है इस दुनिया में जो अपना काम कर रहे हैं, आतंगवादी है इस दुनिया में जो अपना काम कर रहे हैं, एक आम इंसान है इस दुनिया में, जो तीनों का मिश्टन बनके बैठा हुआ है, वो आम इंसान भी है, वो क्राइम भी कर रहा है, वो सादू भी है, वो भक्त भी है, लेकिन इसमें से क्या चीज़े निकालनी है, वो आपके हाथ में है, तो मैं आम इंसान भी हूँ, मैं पुझा पाट भी कर रहा हूँ, मैं मंदिर भी जाता हूँ, मैं लाइफ भी जी रहा हूँ, बैलन्स जरूरी है, आप किसी एक चीज़ पर डिपेंड नहीं हो सकते, क्यों देता हूँ, सब चीज़े, कई बार मेरे माइन बेखायल है, कि मैं छोड़ देता हूँ, मैं सादू बन जाता हूँ, कोई टैंशन ही नहीं होगी, अराम से एक जगा बैठूँगा, भजन सुनूँगा, भगवान का नाम लोगो, लेकिन नहीं, मेरे बाद क्या, घर में भव पैदा होता है, सन्यास का खयाल आता है, और हर एक सन्यासी को जहत रहत है, ग्रहस्त होने का एक भव आता है, ये काश, मन है मन, कहीं भी जा सकता है, कुछ भी हो सकता है, यह؟ लेकिन control कितना ये देखना है for example हम इंसान है यार मैं किसी महिला को देख रहा हूँ मेरे mind में अगर कुछ गल्यत खयाल आया और मैं उनको देख के नजरे नीचे जुका लूँ तो ये मेरा balance है ये control है ये वो एक वोलती है न कि respect है इंद्रियों पर control है ये वो नहीं कर पारे जो जाके रेप कर रहे है फर्क है न एक होता है कि देख के नजरे जुका लेना एक होता है कि जाके जपट जाना फर्क है तो जो लोग सादू संत है हमारे देश में दुनिया में उनको पता इंद्रियों पर control कैसे करना है और एक आम इंसान जो है जो सादू नहीं है भाक्त नहीं है पूजा पाट नहीं करता है जो सिर्फ अपनी लाइफ जीना जानते जो आज कल की जनरेशन जन जी मैंने सुना वड जो बोलते है उनको फरक ही नहीं पड़ता वो मन में रखते हैं वो कर नहीं सकते कि परिवार में बंदे हुआ है और जो कर गए वो क्रिमिनल बन गए एक छोटा सा control होता है switch इतना ही होता है टक टक इतनी ही आवाज होती है वो आपके अंदर भी वो मेरे अंदर भी वहर किसी के अंदर है जिनका switch फेल हो गया वो बैठे है जेलो में सिंपल सा है और क्या है टीक एक और चीज़ राम मंदीर का इनाउगरेशन होने वाला है योद्निया में बाइस जन्वरी को क्या है फिलिंग उसको लेके मुबारा को राम घर आ रहे हैं दिवाली फिर से आ रही है तो जैसे अभी ये इस टाइम पर मंदीर बनाया गया है ये 2022 से बनावा मंदीर है तो क्या कुछ आपको क्या क्या बदा इसके बारे में कैसा इसका कंस्ट्रक्शन होगा मैं जादा डेफ्ट में तो नहीं गया आज नहीं तो कलाना पड़ेगा कई बर लोगों को सोना मिल जाते है ना जमीन में गड़ा हुआ बहर तो वो भी आता है बठता तो वो भी है जिसके हिस्से में आया उसको मिलता भी है तो जो नीचे गड़ाता हो बहर आएगा और इस चीज की हिज़त करो यार किसी का भी कुछ भी हो फॉर एग्जाम्पल आपके घर के नीचे कभी खुदा ही करो और किसी परिवार की या किसी के कोई निशानी मिला आपको पता है वो उस इंसान के तो उसे दे दो सिंपल से चीज है दूसरा ये है कि अब जो महौल बना हुआ है वो इतना पॉजिटिव ऐसा लग रहा है कि पता नहीं कि एक यूनिक चीज आ रही है हिंदूस्तान में राम की पुझा पहले भी हो रही है मंदिर अभी बने हुए लेकिन वो जो एक अलग से जो क्रियेट हुआ है ना ओरा वो इतना पॉजिटिव ऐसा लग रहा है कि नया हिंदूस्तान बन रहा है हैना ऐसा लग रहा है दिवाली आ रही है जैन्वरी में वो लिफीली आ रही है दिवाली आ रही है और इसी से मैंने एक देखा मैं अभी कहीं पढ़ रहा था काफी भारी और एक मैटल के बनी होती है जिसके अंदर दस्तावेज रखे गए हैं कि कैसे बना क्या था क्या क्या हुआ मतलब पॉलिटिकल वर्ड वाइड जितनी चीजे राममंदर के लिए थी यह आसपास का कल्चर तो वो सब कुछ उस कैपसूल के अंदर है और उसे जमीन में गार दिया गया है और एक वक्त के बाद उसे खोला जाएगा जो अल्मोस्त दोसो तीनसो साल का टाइम लिमिट होता है उससे पहले नहीं खोलते हैं वो इसलिए कि आने वाले वर्षों में इन केस कि कभी दुनिया खातम हो जाए या कुछ हो जाए ऐसी चीज़े तो जो आए वो जब निकले तो उन्हें पता चले कि यहां क्या हुआ करता था वो कल्चर पता चले जैसे कि अभी मैंने पढ़ा था कि पैरिस में निकला था या कहीं पैरिस में शायद निकला था स्पेन में सोरी स्पेन में निकला है एक कैपसूल निकला है जो 1777 में था दबाये गया था 1777 में दबाये गया था पैरिस के अंदर निकला है जिसके अंदर उस टाइम के सारे दस्तावेज वगरा निकले है, कल्चर निकले है, कैसे लोग रहते थे और कैसे नहीं रहते थे, और इंदरा गांदी जी ने 1973 या 1989 के अंदर लाल के अंदर दबाया था, यह एक टाइम फेस के बाद दबाये जाते हैं, वो कल्चर को बचाने का, कई बर होता नहीं कि एक बोट इस फील हुए थी कि यार, यह चीज़ें कितनी अलग हो रही है, कि टाइम कैपसूल दबाया जा रहा है, कि आने वाली पीडियो को पता चले, फिर राम मंदिर बन रहा है, देश का मोल जगमगा आ रहा है, वो महोल एक वाइब क्रेट हो रही है, मुझे अभी पता लगा है आपने बताया, मुझे बहुत नया है, इस तरहीए कि सोच, मतलब ये ख्याल आहा है, अगले महने के तेयार के नहीं कर पाता हृँ, हम आपने खाने वाली कैपसूल के पीछे इतना आपा पाता है, जब मुझे अगर तीन महने के कैपसूल खारी है, लेकि ये बहुत बड़ बहुत बड़ी है बात है अच्छा है कि अब राम मंदिर बनेगा एक नया पावन इस्थल बन जाएगा एक नई आस्था जुड़ रही है लोग spiritual होना शिरू हो जाएंगे थोड़ा सा एक identity मिल जाएगी कि हाँ ये लो और जब ऐसी कोई चीज होती है न इतनी बड़ी तो उस बड़ी मंदिर की तरफ लेके आएगा आस्ता की तरफ लेके आएगा और जो मुझे लगता है बहुत जरूरी है इनसान की moral compass आस्ता के आसपास घोंता है वो जरूरी है कहीने कहीं जो मुझे लगता है और अब जैसे हम लोग ने आस्ता की बात कर ली है spirituality की जो बड़ा मज अब जैसे आपने मुझे बोला था कि सन्यास इसलिए नी लिया सकता मैं घर का बड़ा वेटाओं मेरे पर रिष्टो की जिम्बेदार है तो थोड़ा रिष्टो के बारे में समझते हैं जैसे कि अभी कुछ समय पहले आदी वाई आपने शादी की जो कि अब तो सब को बता है हम लोगे podcast इतने आच चुके है यहादा couple यहादा पहली बार हम individual कर रहे है तो मुझे एक चीज समझाओ कि एक औरत को समझने में एक आदमी क्या गलती करता है मैं की गलती होती है जो मुझे समझ में आता है मैं की गलती होती है और यह सिर्फ और आदमी की बीच की बात नही मैं नहीं होना चाहिए जब आपकी शादी नहीं होती है आप अपने लिए जीते हों मुझे खाना है मुझे एक पीना मुझे ऐसे रहना मैं ऐसा दिखना चाहता हूं लेकिन जब शादी हो जाती है न तो आप दो लोग होते हो आप अकेले नहीं जाओ आपके साथ कोई है हम हम कैसा दिख रहे हैं आज हम क्या खाएं आज हम जाए कहां लेकिन रिलिशन में आने के बाद या शादी होने के बाद सिर्फ अपनी सोचर्य फिर घर नहीं चलता कलेश वड़ते हैं कई बर आपको अपनी जिद छोड़नी पड़ेगी सामने वाले की जिद पूरी करने के लि है जुकना कोई नहीं चाता है दोनों अपनी अपनी जिद पेड़े हुए हैं अपने आपको संतुष्ट कोई नहीं कर पा रहा है इसलिए क्या होता है ना कि लड़का ये कह रहा है परिवार पे मैं चीज लेके आता हूं कि लड़का ये कह रहा है कि यार मेरे माबापको न ऐसे कपड़े पसंद नहीं है, यह मत किया करो, अब दो तरीकी के लड़किया होती है, किसी के खिलाफ नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूँ, आप इसको चेंज भी कर सकते हो, कि मुझे लगता है कोई बुरा मान जाएगा, तो मैं इसको चेंज भी कर देता हूँ, कि लड़की बोल दे कि मेरे परिवार वालों के मतलब लड़के के सस्वराल वालों के चीज़े पसंद नहीं, तो मेरे यह बनता है, एक काम करता हूँ, आपके यहाँ पसंद नहीं है, तो मैं यह चेंज कर देता हूँ, आपके यहाँ जब जाया करूँगा, मैं नहीं पहना करूँगा यार आपके माब आपको क्यों पसंद नहीं है, सवाल करो, सवाल करना गलत नहीं है, फिर जवाब भी दो, क्यों पसंद नहीं है, लड़का बोलता है, इसलिए पसंद नहीं है, क्योंकि यार उनको शराम आती है, आप जिन्स पहनते हो, तो यहां मामारे खांदान में साड़ी पहने जाती है या सूट पहने जाते है तो आपका फ्रस बनता है ठीक है जब भी कोई परिवारी चीजे होंगी तो मैं साड़ी पहनूगी ठीक है मेल जोल जरूरी है, जुकना जरूरी है, समझना जरूरी है, जुकना गलत नहीं होता है, हर जगा जुकना भी सही नहीं होता है, हर जगा सीना तान के खड़ा रहना भी सही नहीं होता है, दोनों में एक फर्क होता है, हम गलत जगा सीना तान के खड़े होता है, और हम गलत जहां सर ना जुक जाए उसे दर नहीं कहते और रडर जो जुक जाए उसे सर नहीं कहते परफेक्ट यह है समझने जरूर है हम पर आ जाओ मैं मैं कुछ नहीं रखा है हम दोनों के अंदर काफी चीज़े होती है मैं कुछ कपड़ों के लिए उन्हें बोल देता हूं आम जिंदगी है मैं बोल देता हूं यारे मुझे नहीं कपड़ा पसंद नहीं आ रहा तुमारे जो पहना हुए अन्फिट सी दिखते हो बड़ अजीब सा दिखता है आज कल तो लड़कियों को मेरे पलाजो समझनी आता ना जूते दिख रहे ना पाउं दिख रहे वो गसेड़ते वे चल रहे वो समझनी आता हूं मैं नहीं मना कर देता हूं यह पलाजोला मेरे को पसंद नहीं है तो बोलती है चलो नहीं पहने है ठीक है इसमें इतना बड़ा मुद्दा क्या है लेकिन इस चीज के उपर तलाक अगर 플िया मोग Gill के तूमने खरते हैं मेरे कपड़ों कॊन होता है मीरे माबाप ने आज तक मणा नहीं किया है अलग हो जाओ मेरेको नहीं रहे लिए-खो कोई था ही नहीं है?" जहां पर discussion खतम होके debate शुरू हो जाते हैं जहां पर आपने बोला कि हम की बात छोड़के मैं की बात हो जाती है तो वहां पर इनसान एक दुसरे को नहीं समझ पाता है और वहीं पर रिष्टे टूपते हैं तो यार एक आजकल एक बहुत normal सा culture है कि जैसे ही शादी होती है आदी भाई तो शादी होते ही सबसे पहले ये लड़का और लड़की का अलग रहने का इंतिजाम कर दिया जाता है दूर रहो तो पहला स्टेप यह होता है कि दोनू मिया बीवी माबाप से दूर हो गए वह अपने माबाप से तो वह अपने माबाप से ये क्या society की ज़रूरत बन गई है आज पैइप इंध पूचि ही पूचिए बताएज तो कि ये society की जरूरत बन गई चैसे आप करे है हां तो मतलब इसका वाईदा क्या है क्यूं हो रहा है और इसका नुकसान किया है क्या लगता आपको यार मैं हमेशे बोलता हूँ कि वक्त के साथ बदलना जरूरी है लेकिन उतना ही बदलना जरूरी है कि मरियादा में रहें चीजे घर से अगर आप किसी बात पे कोई अन्बन हो जाती है, आपके माबाप से नहीं बन पारी है, आपके सासर से नहीं बन पारी है, आप अलग रहो कोई हर्ज नहीं है, रिष्टा खतम करना गलत बात है, रिष्टा खतम करने के लिए कहना गलत बात है, फर्क है, एक लड़की ये कहे या एक लड़का ये कहे क आज के टाइम में दूर रहना जुरूरत है दो सगे भाई एक साथ नहीं रह पा रहे है एक परिवार इखटा नहीं रह पा रहे है आप खुद देखोगे एक भाई यहां रह रहा तो एक भाई दूसरे स्टेट में भी रह रहे है दूसरे country में भी रह रहे हैं चार घर छोड़ के भी रह रहे है क्योंकि वो थोट नहीं मिल रहे है आज की generation ना बहुत fast चलना चाहती है माबाप है बैठ के सोच के समझ के action लेने वाले लोग हम लोग है क्या हो रहा है? ऐसा कर तो हमें उनको समझना पड़ेगा हमें भी समझना पड़ेगा कि आजकल के बच्चे नहीं करते मेरे माबाप मेरे माबाप के अंदर एक अची चीजी है कि मेरे फादर ना बहुत जल्दी ढ़ल जाते है किसी चीज में अगर for example मैं ये बोल दू ना कि ये खाने जा रहे है तो एक बर बोलते है ये चीज अच्छी नहीं होती नहीं इसको खाने सा ऐसा हो जाता है ठीक है फिर कर ले क्या दिक्कत है simple सा फंडा है clear cut है लेकिन क्यों खाके आ रहे हो शरम नहीं आती ये वो गलत हो जाता है छोड़ दो एक होता है धील देना आप पतं को खीच के रखोगे न एक वक्त पर तूट जाएगी वह आप ऐसे नहीं उगतार सकते धीरे धीरे होता है एक वक्त पर धील भी दी जाती है तो कब धील देनी है और कब धागा खीचना है ये भी आना चाहिए और इसके साथ साथ ये भी जरू चलाना सीख सके, दोनों अपने दिमाग चला सके, क्लियर सा फंड है कि दोनों अपने दिमाग चला सके, दोनों अपने विचार एक दूसरे के सामने खुल के रख सके, दूसरे अपने वक्त पे घर आ सके, किसी को बिना डिस्टर्ब किये, वो लोग अपनी जिंदके अपने हि खयाल नहीं मिल पा रहे है안 तो बहतर ही ही है कि अगर खयाल नहीं मिल पा रहे हैं तो उन्हें एक सलह देके ढील देताँ और फिर देख लो result जब तक चोट नहीं लगेग अकल नहीं आएगी एक बच्चा जब गिरता है नो तो उसे पता चल जाताए कि मैं ऐसे नहीं चलूगा तो बावा ये है दे एंड आफ पार्ट वन अफ दिस टू पार्ट पॉड़कास्ट तो मेरे को जरूर होता येगा कॉमेंट में कि आपको इस पॉड़कास कैसे पसंद आया और अगर आपको कोई वैल्यू इस पॉड़कास्ट में मिली है तो शेयर करना बावा लोग के साथ और भावा बहुत जल्द इसका पार्ट टू आएगा जो बहुत रैपिट फायर है थोड़े अलग तरीके से उसकी पुरी तयारी की गई है इस न्यू I am super excited about this I am sure आपको भी मज़ा आएगा बागी इसका तो होता न तब तक जल्दी मिलते है दूसरे पार्ट के साथ क्याल दखो बावा